तो चलिए हम कुछ सवाल सॉल्व कर लेते हैं Number Systems पर। ये सारे सवाल मैंने Oswaal Books से लिए हैं। तो हमारा पहला सवाल है one upon root two is a oblique and dash number. तो यहाँ पर हमारे पास फोर ऑप्शंस हैं। हमारा पहला ऑप्शन है a rational number, B irrational, C fractional, D none of these. तो आपको चूज करके बताना है कि कौन सा करेक्ट आंसर है। तो आप जानते ही हैं द प्रोडक्ट और quotient of a non zero rational number with an irrational number is an irrationalnumber. तो यहाँ पे आप देखिए कि न्यूमरेटर में वन दिया हुआ है और डिनोमिनेटर में रूट टू। तो यहाँ पे आप एक rational_number को एक irrationalnumber से डिवाइड कर रहे हैं। तो जो रूल मैंने आपको बताया उसके हिसाब से हमें क्या मिल जाएगा, irrationalnumber. यहाँ पे एक rational_number को हम irrationalnumber से डिवाइड कर रहे हैं। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है बी, इरेशनल। चलिए अब हम सेकंड क्वेश्चन ले लेते हैं। यहाँ पर है five raised power six x is equal to one hundred twenty five square, then x is equal to. तो आपको यहाँ पर x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। उसके लिए हम इसको यूज करके x की वैल्यू यहाँ से हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो चलिए हम इसको लिख लेते हैं। Five raised power six x is equal to one hundred and twenty five square. तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें बेस को सेम करना पड़ेगा। तो हम वन ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव क्यूब। चलिए इसको लिख लेते हैं। तो वन ट्वेंटी फाइव को हमने लिख दिया फाइव क्यूब, इसका हमें लेना है होल स्क्वायर। इधर की साइड है हमारा फाइव रेज पावर सिक्स एक्स। तो यहाँ पर हम एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई कर देंगे लॉ को यूज करते हुए। सो थ्री इंटू टू सिक्स मिल जाएगा। यहाँ पे हमारा है फाइव रेज पावर सिक्स एक्स। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इक्वल टू साइन बना हुआ है। इसका मतलब कि यहाँ पर जो नंबर लिखा हुआ है वो इस नंबर के बिल्कुल बराबर है। इन दोनों नंबर्स का आप देख सकते हैं कि बेस सेम है। यहाँ पर भी बेस फाइव है और यहाँ पर भी बेस फाइव है। तो इस साइड को इस साइड से इक्वल करने के लिए आपको एक्सपोनेंट को भी इक्वल करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, six x is equal to six लिख देंगे। तो एक्स की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, वन। तो जब आप यहाँ पे x की वैल्यू को वन रख देंगे तो क्या मिल जाएगा यहाँ पे फाइव रेज पावर सिक्स, और यहाँ पे भी है आपका फाइव रेज पावर सिक्स। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ, सी ऑप्शन। तो आप इसको टिक कर सकते हैं। चलिए अब हम थर्ड क्वेश्चन ले लेते हैं। Value of seven raise power ten into eight raise power ten is dash. तो आपको यहाँ पर भी चूज करके बताना है कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। यहाँ पर हम एक लॉ यूज करेंगे, a raised power p into b raised power p, this is equal to a b whole raised to power p. तो यहाँ पर a की जगह पे हमें मिला है सेवन और P की जगह पे है 10 और 8 की B की जगह पर है 8 और P की जगह पर है 10। तो इस लॉ को यूज करके 7 into eight fifty six whole raise to power 10। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर कौन सा है? यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट है, 56 होल रेज टू पावर 10। तो हम इसको यहाँ पर टिक कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। तो हमारा है स्टेट ट्रू और फॉल्स। तो आपको बताना है कि ये सही है या गलत। तो क्वेश्चन है every real number is represented by a unique point on the number line. Also every point on the number line represents a unique real number. तो ये बात तो सही है, आप जानते ही हैं कि हर एक रियल नंबर को हम एक यूनिक पॉइंट से रिप्रेजेंट करेंगे नंबर लाइन पे, या फिर हम इस बात को ऐसे भी कह सकते हैं कि हर एक पॉइंट जो नंबर लाइन पर है वो रिप्रेजेंट करता है यूनिक रियल नंबर को। तो इसका आंसर क्या है? ट्रू। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। Write the simplest form of a rational number 225 upon 1250। तो हम इसको कई तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको एक ही स्टेप में आंसर चाहिए तो आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दीजिए। अगर आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर पता नहीं चल रहा है कि कौन सा है तो आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में आपको जो भी कॉमन मल्टीपल दिख रहा है आप उसको कैंसिल करते जा सकते हैं और कुछ स्टेप्स के बाद आपको सेम ही आंसर मिल जाएगा। या फिर आप न्यूमरेटर को उसके प्राइम फैक्टर्स में लिख लीजिए, डिनोमिनेटर को भी उसके प्राइम फैक्टर्स में लिख लीजिए और जो कॉमन फैक्टर्स हैं उनको कैंसिल कर दीजिए। मैं यहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड करूंगी और इन दोनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है 25। तो चलिए हम इसको डिवाइड कर लेते हैं। तो 225 अपॉन 1250, ये है हमारा रैशनल नंबर। तो यहाँ पे हम न्यूमरेटर में डिवाइड करेंगे 25 से, तो हमें डिनोमिनेटर में भी डिवाइड करना पड़ेगा 25 से। जब 225 को आप 25 से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा 9 और डिनोमिनेटर में 125 को जब आप 25 से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा 5 और ये 0। तो सिंपलेस्ट फॉर्म इस रैशनल नंबर का हो गया नाइन अपॉन फिफ्टी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। यहाँ पर रिप्रेजेंट 0.239, आप देख सकते हैं बार के नीचे है, in the form p by q where p and q are integers and q is not equal to 0। तो आपको इस डेसिमल एक्सपेंशन को rational number के फॉर्म में लिखना है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग है, तो ये डेसिमल एक्सपेंशन है रैशनल नंबर का। और वही चीज यहाँ पे कह भी रहा है कि आपको p अपॉन क्यू फॉर्म में लिखना है। यहाँ पे p और q एक इंटीजर है और q जीरो के बराबर नहीं है। यही तो है हमारी रैशनल नंबर की डेफिनेशन। तो चलिए हम मान लेते हैं कि वो रैशनल नंबर हमारा x है, तो हम दोनों को इक्वेट कर सकते हैं कि दोनों सेम ही चीज है। ये हमारा रैशनल नंबर हुआ और ये उस रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन हुआ, तो हम इसको इक्वेट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बार के अंदर थ्री डिजिट्स हैं, तो आप दोनों साइड वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलिए हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें मिलेगा वन थाउजेंड एक्स, और जब आप यहाँ पे वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, two hundred and thirty nine point two three nine bar. तो अब हम क्या करेंगे, वन को टू से सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम लोग उसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। जब आप वन थाउजेंड एक्स से एक्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको मिलेगा nine hundred and ninety nine x. यहाँ पर जब आप सब्ट्रैक्ट करेंगे इस नंबर को इससे, तो डेसिमल पार्ट तो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे सिर्फ होल पार्ट बचेगा जो कि टू हंड्रेड एंड थर्टी नाइन है। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं टू हंड्रेड एंड थर्टी नाइन। जब हम नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन को दूसरी साइड ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, two hundred and thirty nine upon nine hundred and ninety nine. तो चलिए अब हम सेवेंथ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। If A is equal to three and B is equal to two, then find the value of A raised power B plus B raised power A. तो यहाँ पर आपको A और B की वैल्यू दी गई है, आपको इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। उसके लिए यहाँ पर हम A और B की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे और फिर फाइंड आउट कर लेंगे। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं। तो हमारा है A raised power B plus B raised power A. तो A की वैल्यू है थ्री और B की वैल्यू है टू, तो हमें मिला थ्री स्क्वायर प्लस B की वैल्यू है टू और A की वैल्यू है थ्री, तो हमें मिला टू क्यूब। सो थ्री स्क्वायर होगा नाइन और टू क्यूब है एट, सो नाइन प्लस एट कितना हुआ सेवनटीन। तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू हमें मिली सेवनटीन। तो चलिए अब हम एट्थ क्वेश्चन ले लेते हैं। Is square root of twelve divided by square root of three और रैशनल नंबर और नॉट. तो आपको ये पता करके बताना है कि यह एक रैशनल नंबर है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप न्यूमरेटर में आपको मिला है स्क्वायर रूट ऑफ ट्वेल्व और डिनोमिनेटर में है स्क्वायर रूट ऑफ थ्री। यहाँ पर आप एक इरेशनल नंबर को एक इरेशनल नंबर से डिवाइड कर रहे हैं, तो फिर आपको या फिर एक रैशनल नंबर मिल सकता है या फिर एक इरेशनल नंबर मिल सकता है। तो हम इसको सॉल्व करके पता लगाएंगे कि वो क्या है। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। तो square root of twelve upon square root of three.
हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं twelve raised power one by two, और हम स्क्वायर रूट ऑफ थ्री को ऐसे लिख सकते हैं three raised power one by two. तो हम यहाँ पर एक लॉ यूज करेंगे, a raised power p upon b raised power p। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं a by b whole raised power p। तो यहाँ पर a की जगह पर है ट्वेल्व, p की जगह पर है वन बाई टू और b की जगह पर है थ्री। तो इस लॉ को यूज करके हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, twelve upon three whole raised power one by two. जब आप ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फोर, इसका raise to the power one by two bracket के बाहर। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं स्क्वायर रूट ऑफ फोर और जो इसकी की वैल्यू है टू। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर नाइन ले लेते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन है find thirty two raise power one by five. तो थर्टी टू को हम लिख सकते हैं टू रेस पावर फाइव। अगर आपको नहीं पता है तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो thirty two raise to the power one by five, thirty two को हम लिख सकते हैं two raise power five whole raise power one by five. ये हमने थर्टी टू की जगह पे लिखा है। तो जब हम ये वाला लॉ यूज करेंगे a raise power p whole raise power q, तो यहाँ पर हम एक्सपोनेंट्स को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर हम इन एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई कर देंगे और जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, टू।
तो चलिए अब हम टेंथ क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा टेंथ क्वेश्चन है find the product of five root three. हमारे पहले ब्रैकेट के अंदर है थ्री प्लस रूट थ्री, दूसरे ब्रैकेट के अंदर है फाइव प्लस रूट थ्री। तो हमें इन सब नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को यहाँ पर यूज करेंगे और फिर सॉल्व करेंगे। तो चलिए लिख लेते हैं।
तो यह है फाइव रूट थ्री। जब हम यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को यूज़ करेंगे तो पहले थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा फिफ्टीन। फिर आप थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा थ्री रूट थ्री। यहाँ पर जब आप रूट थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फाइव रूट थ्री। और जब रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, थ्री। फिर ब्रैकेट के अंदर हम फिफ्टीन और थ्री को ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, एटीन। चलिए हम उसको लिख लेते हैं। तो ये मिला eighteen. Three root three plus five root three को जब हम ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा एट रूट थ्री। चलिए हम समझ लेते हैं कि एट रूट थ्री हमें कैसे मिला। तो यहाँ पर
थ्री रूट थ्री को हम ऐड कर रहे हैं फाइव रूट थ्री से, तो यहाँ पर हम रूट थ्री को कॉमन ले सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को अप्लाई करके। तो ब्रैकेट के अंदर हमें मिलेगा थ्री प्लस फाइव और थ्री प्लस फाइव क्या होगा एट, तो हमें क्या मिला एट रूट थ्री। आगे आपको समझ में? तो चलिए हम इसको फर्दर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हमें फिर से डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को यूज़ करके सॉल्व करना पड़ेगा। तो फाइव रूट थ्री को आपको एटीन से पहले मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आपको क्या मिलेगा नाइन्टी रूट थ्री। फिर आप फाइव रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे एट रूट थ्री से, तो फाइव इंटू एट क्या होगा फोर्टी और root three into root three आपको मिलेगा थ्री। तो यहाँ पे आपको मिला ninety root three, forty into three जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा वन ट्वेंटी। तो हमारा आंसर हो गया ninety root three plus one twenty. चलिए अब हम इलेवेंथ क्वेश्चन ले लेते हैं। If two raise power three x into four raise power x is equal to eight raise power one by three into sixty four raise power one by six, then find the value of x. तो ये चीज़ आपको दी गई है और आपको फाइंड आउट करना है x की वैल्यू। तो हम इसको यूज़ करके हम x की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो चलिए पहले हम इसको लिख लेते हैं।
तो हमारा है two raise power three x into four raise power x is equal to eight raise power one by three into sixty four raise to the power one by six.
तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें सब जगह इन सब नंबर्स का बेस सेम करना पड़ेगा। तो फोर और सिक्सटी फोर को हम बेस टू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो चलिए हम लिख लेते हैं।
Two raise power three x, four की जगह पे हम लिखेंगे टू स्क्वायर इसका होल रेस पावर एक्स और एट की जगह पर हम लिखेंगे two cube whole raise power one by three into sixty four क्या होता है एट इंटू एट
और एट को हम क्या लिखते हैं टू क्यूब। तो two cube into two cube क्या मिलेगा टू रेस पावर सिक्स।
तो हम इसको लिख लेते हैं two raise power six whole raise power one by six.
चलिए हम इसको फर्दर
सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें मिलेगा two raise power three x, हम यहाँ पे एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा two raise power two x. यहाँ पर भी हम जब एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएगा तो आपको मिलेगा टू। और यहाँ पर भी जब आप एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्स और ये वाला सिक्स कैंसिल हो जाएगा तो आपको मिलेगा टू। अब बेस सेम है तो हम पावर्स को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा फाइव एक्स। यहाँ पे पावर दोनों का वन है तो आपको क्या मिलेगा टू स्क्वायर।
To two raise power five x is equal to two square. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इक्वल टू साइन है और यहाँ पे इन दोनों नंबर्स का बेस भी सेम है, तो इक्वालिटी साइन की वजह से आपके एक्सपोनेंट्स को भी सेम होना चाहिए, तभी ये वाला नंबर इस नंबर के बराबर होगा। तो चलिए हम लिख लेते हैं five x is equal to two, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी टू बाय फाइव। तो चलिए अब आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ को सॉल्व कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, if x plus root y is equal to two minus root three whole square, then find the values of x and y. तो यहाँ पर यह दिया गया है और आपको x और y की वैल्यूज को फाइंड आउट करना है। तो चलिए हम इसको यूज करके x और y की वैल्यू को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो हमारे पास है x plus root y is equal to two minus root three whole square. तो हम इसको सॉल्व कर सकते हैं ये वाला फॉर्मूला यूज करके, a minus b whole square. तो ये होता है a square minus two a b plus b square. तो यहाँ पर a की जगह पर है टू और b की जगह पर है रूट थ्री। तो हम इसको इस फॉर्मूले को यूज करके इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर माइनस टू, ए की वैल्यू है टू और बी की वैल्यू है root three plus root three का होल स्क्वायर। तो आपको क्या मिलेगा थ्री। सो फोर प्लस थ्री क्या हो जाएगा सेवन, और यहाँ क्या हो जाएगा माइनस फोर रूट थ्री। और इस साइड पे है आपका x प्लस रूट वाई। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सेवन एक रैशनल नंबर है, यहाँ पर x एक रैशनल नंबर है, यहाँ पर रूट वाई इरेशनल नंबर है और यहाँ माइनस फोर रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है। तो चलिए हम इनको इक्वेट कर लेते हैं। तो x की वैल्यू तो आपको मिल गई सेवन और रूट वाई क्या आपको मिला माइनस फोर रूट थ्री। तो अगर आप इस साइड और इस साइड दोनों साइड अगर आप स्क्वायर कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा y। तो चलिए हम जब स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, इधर हमें y मिलेगा और आपको इसका स्क्वायर करना है। तो जब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा प्लस फोर का स्क्वायर क्या होगा सिक्सटीन और रूट थ्री का स्क्वायर क्या होगा थ्री। तो सिक्सटीन इंटू थ्री क्या हो गया फोर्टी एट। तो y की वैल्यू हो गई फोर्टी एट। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। What would be the denominator after rationalising seven upon five root three minus five root two. तो यहाँ पे आपको डिनोमिनेटर बताना है जब आप डिनोमिनेटर को रैशनलाइज कर लें। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर एक इरेशनल नंबर है। रैशनलाइज द डिनोमिनेटर मतलब आपको डिनोमिनेटर को एक रैशनल नंबर में लिखना है। तो चलिए हम उसको लिख लेते हैं। तो हमारा है डिनोमिनेटर फाइव रूट थ्री minus five root two. तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, root a minus root b into root a plus root b. तो ये जो root a plus root b है ये इसका कॉन्जुगेट है। यहाँ पर रूट ए और रूट ए सेम है, रूट बी और रूट बी सेम है, सिर्फ आपको माइनस से प्लस कर देना है। अगर आपका प्लस हो तो आप उसको माइनस कर दीजिए, तो वो दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट होंगे। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आप क्या करेंगे, रूट ए का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, ए, फिर हम माइनस लिख देंगे और आपको रूट बी का स्क्वायर करना पड़ेगा तो आपको क्या मिलेगा, बी। तो जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो क्या आपको मिल रहा है, एक रैशनल नंबर मिल रहा है। यही कॉन्सेप्ट यूज करके हम इसको रैशनलाइज करेंगे। तो यहाँ पर रूट ए की जगह पर दिया हुआ है फाइव रूट थ्री और रूट बी की जगह में दिया हुआ है फाइव रूट टू। तो चलिए हम इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पर हम five root three minus five root two को मल्टीप्लाई करेंगे इसके कॉन्जुगेट से five root three plus five root two से। तो हम यही कॉन्सेप्ट यूज करके इसको रैशनलाइज कर लेते हैं। तो आपको फाइव रूट थ्री का स्क्वायर करना पड़ेगा। तो फाइव रूट थ्री का आपको क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर। तो फाइव का स्क्वायर क्या हुआ, ट्वेंटी फाइव, और रूट थ्री का स्क्वायर क्या हुआ, थ्री। तो ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री क्या मिलेगा, सेवेंटी फाइव। वैसे ही आपको फाइव रूट टू का भी स्क्वायर करना है। तो फाइव रूट टू का आप जब स्क्वायर करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फाइव का स्क्वायर मिलेगा ट्वेंटी फाइव, और रूट टू का जब आप स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, टू। तो ट्वेंटी फाइव इंटू टू क्या मिला, फिफ्टी। तो चलिए हम इसको लिख लेते हैं। तो इस साइड आपको मिलेगा सेवेंटी फाइव माइनस फिफ्टी, तो क्या हुआ मिला, ट्वेंटी फाइव। तो आपका डिनोमिनेटर एक रैशनल नंबर हो गया जो कि ट्वेंटी फाइव है। वही चीज यहाँ पर पूछी गई है कि आपको कौन सा रैशनल नंबर मिलेगा जब आप डिनोमिनेटर को रैशनलाइज कर देंगे। यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, ट्वेंटी फाइव। तो चलिए अब हम फोर्टीन्थ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। If 9 is power n into 3 square into 3 is power minus n by 2 whole is power minus 2 minus 27 raised power n divided by 3 raised power 3m into 2 cube is equal to 1 upon 27, prove that m minus n is equal to 1. तो यहाँ पर आपको यह चीज दी गई है और इससे आपको ये प्रूफ करना है। तो चलिए पहले हम इसको लिख लेते हैं। तो हमारा है 9 raised power n into 3 square into
Three raise to the power minus n by two whole raise power minus two minus twenty seven raise to the power n divided by three raise to power three m into two cube is equal to one upon twenty seven.
आप यहाँ पे देख सकते हैं इन सब नंबर्स को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखा गया है। इन सब नंबर्स का बेस थ्री है और इस नंबर का बेस टू है। तो चलिए नाइन और ट्वेंटी सेवन को भी हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख लेते हैं। तो जब आप नाइन को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, थ्री स्क्वायर, और ट्वेंटी सेवन का क्या मिलेगा, थ्री क्यूब। तो इन दोनों ही केस में बेस थ्री है, तब तो हमारा काम हो जाएगा। चलिए हम इसको लिख लेते हैं। तो नाइन की जगह पे हम लिखेंगे थ्री स्क्वायर, इसका हमें क्या लेना है, होल इज पावर एन। तो ये हम यहाँ पे सॉल्व करने के लिए ये वाला लॉ यूज करेंगे, a raise power p whole raise to the power q. तो यहाँ पर हम एक्सपोनेंट्स को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमें क्या मिलेगा, a raise power p q. तो यहाँ पर भी हम एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, three raise to the power two n. तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो नाइन रेस पावर एन की जगह पे हम लिखेंगे three raise power two n into three square into, यहाँ पर भी हम एक्सपोनेंट्स को ये वाला लॉ यूज करके मल्टीप्लाई करेंगे, minus n by two into minus two. So minus into minus क्या हो जाएगा, प्लस, और ये टू और ये टू आप कैंसिल कर देंगे तो आपको क्या मिलेगा, एन। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा three raise to the power n minus twenty seven की जगह पे आप लिखेंगे थ्री क्यूब, तो क्या लेना है हमें, होल रेस पावर एन। तो इस लॉ को यूज करके हम फिर से एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, three raise power three n. चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं three raise power three n divided by three raise power three m into two cube is equal to one upon three cube.
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन सब नंबर्स का बेस सेम है, तो हम एक्सपोनेंट्स को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। तो टू एन प्लस एन हमें क्या मिलेगा, थ्री एन, और ये प्लस टू।
तो चलिए हम लिख लेते हैं, यहाँ पे हमें मिलेगा three n plus two minus three raise to power three n divided by three raise to power three m into two cube, और इधर है वन अपॉन थ्री क्यूब।
तो यहाँ पर हम three raise power three n common ले सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर हम जब ये कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, थ्री स्क्वायर। तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर
three raise power three n हमने कॉमन लिया तो यहाँ पे हमारा क्या बचा, थ्री स्क्वायर माइनस, यहाँ से हमने तो ये कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या बचा, वन अपॉन
Three raise power three m into two cube is equal to one upon three cube. So three square हमारा होगा नाइन माइनस वन, तो ये हमें क्या मिला एट, और हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं टू क्यूब। तो ये टू क्यूब और ये टू क्यूब हम कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा न्यूमरेटर में है three raise power three n और यहाँ डिनोमिनेटर में है हमारा three raise power three m. यहाँ पर न्यूमरेटर में है वन और डिनोमिनेटर में है थ्री क्यूब। तो यहाँ पर भी हम न्यूमरेटर को वन कर देते हैं, तो उसके लिए हमें इसको नीचे लाना पड़ेगा। तो कैसे लाएंगे, ये वाला लॉ यूज करके, a raise power n is equal to one upon a raise power minus n. चलिए हम इसको लिख लेते हैं। तो न्यूमरेटर में हमारा बचेगा वन, क्योंकि हम इसको ला रहे हैं नीचे के साइड डिनोमिनेटर में। तो यहाँ पर पहले ये हम लिखेंगे three raise power three m into three raise power minus three n is equal to one upon three cube.
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे इक्वल टू साइन बना हुआ है, मतलब कि ये पूरा नंबर इस पूरे नंबर के बराबर है। यहाँ पे न्यूमरेटर तो सेम है, तो यहाँ पे डिनोमिनेटर भी सेम होना चाहिए। यहाँ पर डिनोमिनेटर में आप देख सकते हैं कि बेस तो सेम ही है थ्री, ठीक है। तो हम एक्सपोनेंट्स को इक्वेट कर सकते हैं। चलिए मैं इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर देती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए।
तो यहाँ पर बेस जो है वो सेम है, तो हम एक्सपोनेंट्स को क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो आपको क्या मिलेगा, three raise power three m minus three n is equal to one upon three cube.
तो आपको आसानी से दिख रहा होगा। तो न्यूमरेटर तो सेम है, डिनोमिनेटर भी सेम होना चाहिए, तभी ये पूरा नंबर इसके बराबर होगा। तो आप डिनोमिनेटर में देख सकते हैं कि बेस तो सेम है, दोनों साइड बेस थ्री है, तो डिनोमिनेटर को सेम होने के लिए एक्सपोनेंट्स को भी सेम होना पड़ेगा। तो चलिए हम इसको लिख लेते हैं,
three m minus three n is equal to three. तो यहाँ से हम थ्री कॉमन ले लेते हैं, तो हमें क्या मिलेगा, m minus n is equal to three. अब हम दोनों साइड थ्री से डिवाइड कर देंगे, तो इस साइड हमें क्या मिलेगा, m माइनस एन, और इधर क्या मिलेगा, वन।
यही हमें प्रूफ करना था, तो हम लिख लेते हैं
हेंस प्रूव्ड।
तो चलिए अब हम क्वेश्चन फिफ्टीन डिस्कस करते हैं। Assertion and reason based MCQs. Directions. In the following questions, a statement of assertion A is followed by a statement of reason R. Mark the correct choice as. तो यहाँ पर ये क्वेश्चन एजर्शन और रीजन बेस्ड एमसीक्यू का है। ये पहला स्टेटमेंट एजर्शन का है, उसके बाद रीजन दिया गया है। वहां पर भी पहला स्टेटमेंट एजर्शन का है, दूसरा रीजन का दिया गया है। आपको इन सब ऑप्शंस में से करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो हम पहला क्वेश्चन है assertion root two is an irrational number.
रीजन है the sum of a rational number and an irrational number is an irrational number. तो सबसे पहले हमें चेक करना है कि क्या ये दोनों ट्रू हैं या फॉल्स हैं। तो आप देखिए root two is an irrational number, तो ये स्टेटमेंट तो ट्रू है। रीजन हम चेक करते हैं कि ट्रू है कि फॉल्स है। Sum of a rational number and an irrational number is an irrational number, यह भी ट्रू है। अब दोनों ट्रू हो गए। सेकेंड स्टेप है हमारा, हम चेक करें क्या ये रीजन इस स्टेटमेंट का करेक्ट रीजन है। तो यहाँ पे ये दिया गया है कि root two is an irrational number और यहाँ पे रीजन में दिया गया है कि the sum of a rational number and an irrational number is an irrational number. तो ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या है? Root two is an irrational number क्योंकि it is non terminating non recurring. तो अब हमें चूज करना है इन सब ऑप्शंस में से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। तो हमारा पहला ऑप्शन है both A and R are true, ये बात तो सही है, and R is the correct explanation of A, ये बात सही नहीं है, तो ये हो जाएगा रूल्ड आउट। नेक्स्ट ऑप्शन है both A and R are true but R is not the correct explanation of A, ये वाला ऑप्शन हमारा सही है क्योंकि ये दोनों ट्रू हैं और रीजन आर इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और सेकंड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है assertion A, a number 0.57 bar in the form of rational number p by q is 29 upon 99. Reason R, decimal expansion of 29 upon 99 is non-terminating and recurring. तो यहाँ पे हमारा पहला स्टेप क्या है, हमें ये चेक करना है कि ये एजर्शन वाला स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स। वैसे ही आपको रीजन वाला स्टेटमेंट भी चेक करना है कि ये ट्रू है या फॉल्स। तो चलिए सबसे पहले हम एजर्शन वाले स्टेटमेंट को चेक करते हैं। यहाँ पर क्या कह रहा है कि 0.57 बार का रैशनल फॉर्म क्या है, 29 अपॉन 99। तो हम मान लेते हैं कि इस डेसिमल एक्सपेंशन का रैशनल फॉर्म है x। तो हम फिर दोनों को इक्वेट कर सकते हैं। तो x को और हम 0.57 बार को इक्वेट कर देते हैं। यहाँ पे दो डिजिट्स हैं बार के नीचे, तो हम दोनों साइड 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इधर मिलेगा 100x और इस साइड हमें मिलेगा 57.57 बार। अब हम फर्स्ट को सेकेंड से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो 100x माइनस एक्स आपको मिलेगा 99x, और इधर डेसिमल पार्ट तो कैंसिल आ जाए, हो जाएगा, सिर्फ ये 57 मिलेगा। तो x क्या हो गया हमारा 57 अपॉन 99। तो ये मिल गया आपको rational_number.
इस डेसिमल फॉर्म का। और यहाँ पर क्या दिया गया है रैशनल नंबर इस डेसिमल फॉर्म का 29/99। तो यह स्टेटमेंट तो फॉल्स हो गया। चलिए अब हम रीजन को चेक कर लेते हैं कि वो ट्रू है कि फॉल्स है। तो यहाँ पे दिया गया है कि decimal expansion of 29/99 is non terminating and recurring. तो यहाँ पर कह रहा है कि 29/99 का डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग और रेकरिंग है। चलिए हम इस बात को चेक कर लेते हैं। कैसे चेक करेंगे? आप 29 को 99 से डिवाइड कर दीजिए और जब आप डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा 0.29 बार। तो आप देख सकते हैं कि इस रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन है नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग। तो ये स्टेटमेंट तो ट्रू हो गया। ये तो एक तरीका है पता लगाने का कि इस रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग और रेकरिंग है कि नहीं। एक और तरीका है हम जिससे पता लगा सकते हैं। वहां पर आपको सिर्फ रैशनल नंबर का डिनोमिनेटर देखना है। अगर डिनोमिनेटर में सिर्फ 2 है या फिर 2 का कोई पावर है इस तरीके से, या फिर डिनोमिनेटर में 5 है या फिर 5 का कोई पावर है, या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन है, तब उस रैशनल नंबर का डेसिमल फॉर्म टर्मिनेटिंग होगा, नहीं तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होगा। तो यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या है 99 और डिनोमिनेटर का फैक्टर्स क्या है 3 इंटू 3 इंटू 11। तो आप देख सकते हैं कि हम इसको इस तरीके से नहीं लिख सकते हैं। इसका मतलब इस रैशनल नंबर का डेसिमल फॉर्म होगा नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो आप डी ऑप्शन में देख सकते हैं कि A is false and R is true. हमारा यही है, A is false and R is true. तो हम डी ऑप्शन को टिक कर देंगे। तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं question number 16, case based questions. Attempt any four subparts from the given questions. Read the following text and answer the following questions on the basis of the same. To judge the preparation of class 9 students on the topic realnumbers, a math teacher asked the following questions. तो यहाँ पर आपसे केस बेस्ड क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यहाँ पर एक मैथ्स टीचर को अपने क्लास 9 के स्टूडेंट्स की प्रिपरेशन कैसी है realnumbers पर, उसको चेक करने के लिए वो उनसे 5 क्वेश्चंस पूछना चाह रहा है, लेकिन उनको पांचों के पांचों आंसर नहीं करने हैं। उनको ऑप्शन दे रहा है कि कोई भी 4 क्वेश्चंस वो इसमें से आंसर कर सकते हैं। इन क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए पहले उनको यहाँ पर ये टेक्स्ट देखना पड़ेगा। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन ले लेते हैं।
Which of the following is an irrational number. तो आपको इन सब में पता लगाना है कि कौन सा irrationalnumber है। आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पर सब डेसिमल फॉर्म में लिखा गया है। तो डेसिमल फॉर्म irrationalnumber का कैसा होता है? नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रेकरिंग। तो चलिए हम ऑप्शंस देख लेते हैं। ये डेसिमल फॉर्म है टर्मिनेटिंग, तो ये तो नहीं हो सकता। ये वाला है नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग, तो ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 3.245, 245 एंड सो ऑन। तो ये 245, 245 बार बार रिपीट कर रहा है और ये टर्मिनेट भी नहीं हो रहा है। तो ये कैसा हुआ? नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग, तो ये भी नहीं हुआ। तो क्या बचा? सिर्फ डी ऑप्शन बचा, लेकिन हम फिर भी चेक कर लेते हैं। 3.245, 2245, 222 एंड सो ऑन। तो ये कैसा है? नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग। तो ये वाला हमारा irrationalnumber हुआ, तो हम इसको टिक कर लेते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। What is the decimal form of two by eleven? अब decimal form of two by eleven को फाइंड आउट करने के लिए आपको 2 को डिवाइड करना पड़ेगा 11 से। तो आप इसको डिवाइड कर लीजिए, तो आप देख सकते हैं आपको ये 2 फिर से मिल गया, मतलब कि ये क्या होगा? रिपीट होगा 0.18 बार। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? बी ऑप्शन 0.18 बार। चलिए अब हम तीसरा क्वेश्चन ले लेते हैं। Decimal form of two by eleven is, ये कैसा है? नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग। यहाँ पर ये ऑप्शन आपको डी में दिया गया है, नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग, तो आप इसके आगे टिक कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे question number 4, write a P by Q form of 0.38 bar. तो यहाँ पर आपको 0.38 बार का पी बाई क्यू फॉर्म लिखना है। इसका मतलब कि आपको rational_number फाइंड आउट करना है 0.38 बार का। तो हम मान लेते हैं कि वो x है, तो हम दोनों को फिर इक्वेट कर सकते हैं। तो x is equal to 0.38 bar. तो यहाँ बार के नीचे दो डिजिट्स हैं, तो हम दोनों साइड 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। इधर क्या मिलेगा? 38.38 बार। उसके बाद हम फर्स्ट को सेकंड से सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, तो 100x माइनस एक्स आपको क्या मिलेगा? 99x। और यहाँ पर डेसिमल पार्ट तो कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ होल पार्ट बचेगा। तो यहाँ मिलेगा 38। तो x की वैल्यू क्या आ गई? 38 अपॉन 99। तो मिल गया हमें इस डेसिमल एक्सपेंशन का रैशनल फॉर्म, जो कि है 38 अपॉन 99, और वो ऑप्शन हमें मिला है ए में, तो हम ए ऑप्शन को टिक कर लेंगे।
चलिए अब हम डिस्कस करते हैं question number 5। If P by Q form of 0.38 bar is m by n, then find the value of m plus n. यहाँ पर क्या दिया गया है कि 0.38 बार का P by Q form क्या है, m by n। तब आपको क्या फाइंड आउट करना है, m प्लस n की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। और अभी हमने फाइंड आउट किया था m बाई एन की वैल्यू क्या निकली थी हमारी, 38 अपॉन 99। तो यहाँ पर m की वैल्यू क्या हुई 38 और n की वैल्यू क्या हुई 99। हमें कैलकुलेट करना है m प्लस एन। तो यहाँ पर हम सिर्फ वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो m की जगह पर रखेंगे 38 और n की जगह पर रखेंगे 99। तो जब आप इसको ऐड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा 137। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ए ऑप्शन। यहाँ पर ए ऑप्शन में 137 दिया गया है, तो आप ए ऑप्शन को टिक कर सकते हैं। तो आपने देखा ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही मजेदार हैं। यह आपको एग्जाम में बहुत ही बढ़िया मार्क्स पाने में मददगार सिद्ध होंगे। अगर आपको इस तरह के और चैलेंजिंग क्वेश्चंस को सॉल्व करना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और लिंक को क्लिक करके Oswaal Books को परचेज कर लीजिए।